नमस्कार, आप सभी का स्वागत है विंध्य भारत में। मैं आपके साथ साक्षी गुप्ता। आइए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
त्योथर रीवा जिले की त्योथर तहसील कार्यालय के पास ही ग्राम पंचायत चुनरी में पहाड़ किनारे की भूमि पर मुस्लिम परिवार के द्वारा अतिक्रमण किया गया है। वैसे तो पहले से ही दिलीप वस्त्रालय के ठीक सामने पिछले कुछ वर्षों से यह मुस्लिम परिवार रोड पर ही नालियों के ऊपर ही कच्चे मकान बनाकर पंचर की दुकान एवं गाड़ियों की धुलाई का कार्य कर रहे हैं, जिससे आए दिन सड़क पर जाम लग जा रहा है। कभी भी कोई बड़ी दुर्घटना भी घटित हो सकती है। इसका जिम्मेदार कौन है? अनाधिकृत रूप से बने कच्चे मकान में बिजली की सप्लाई कहां से हो रही है? कहीं बिजली विभाग द्वारा कनेक्शन तो नहीं दिया गया या कहीं और से बिजली की सप्लाई की गई है, जो जांच का विषय है। रातों दिन पानी को बर्बाद किया जा रहा है। गर्मी का आलम यह है कि कहीं पीने का पानी लोगों को नहीं मिल पा रही है, लेकिन ऐसे लोगों के द्वारा सड़क में पानी बहाया जा रहा है। वही चुनरी में पहाड़ किनारे अनाधिकृत तरीके से सरकारी भूमि पर कच्चे मकान का निर्माण किया जा रहा है। आखिरकार इसका जिम्मेदार कौन है? तहसील मुख्यालय के बगल में ही ऐसा खेल हो रहा है, जिससे कहीं न कहीं सरपंच एवं तहसील के जिम्मेदार लोगों की संलिप्तता झलक रही है। सूत्रों से यह भी जानकारी प्राप्त हुई है कि चुनरी ग्राम पंचायत में बकायदा मतदाता भी बना दिया गया है, जिनका नाम वार्ड नंबर एक में दर्ज है। इसकी भी जांच आवश्यक है, किसके सह पर नाम जोड़ा गया, जिसका खुलासा तो जांचोपरांत ही संभव है, किंतु देखने वाली बात होगी कि जांच होगी भी या नहीं, यह तो भविष्य के गर्भ में है। स्थानीय प्रशासन का ध्यान अपेक्षित है। अतिक्रमणकर्ता मस्त है, प्रशासन पस्त है, जबकि विभाग मूकदर्शक बना हुआ है। हमारे संवाददाता कमलेश शुक्ला के साथ दिनेश द्विवेदी की स्पेशल रिपोर्ट।